हेलो, नमस्कार, सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो ये तो हमारी हिंदी की क्लास है और आज हम न्यू व्यंजन के बारे में लर्न करने वाले हैं। चलो देखते हैं आज हम किस व्यंजन के बारे में लर्न करेंगे। वाह, तो ये देखो, ये कौन सा व्यंजन है? ये तो है व्यंजन त्रा। कौन है ये? त्रा। बोलो मेरे साथ में, त्रा। इसमें देखो आपको कौन कौन सी लाइंस दिख रही हैं। ये इसमें तो टू स्लैंटिंग लाइन है, वन स्टैंडिंग लाइन है एंड वन स्लीपिंग लाइन है। तो ये तो है व्यंजन त्रा। बोलो मेरे साथ में, त्रा। त्रा त्रा त्रा। तो अभी त्रा से क्या क्या होता है चलो देखते हैं। तो ये देखो, ये क्या है? ये तो है त्रा से त्रिशूल। क्या है ये? त्रिशूल। त्रा कैसे बनाते हैं? ये इस टाइप से। ये देखो, ये है त्रा। त्र से त्रिशूल, त्रा से त्रिशूल। तो त्रा से त्रिशूल हो गया। और क्या होता है? ये है त्रा से त्रिकोण। त्रिकोण मीन्स ट्रायंगल। ट्रायंगल में कितनी साइड्स होती हैं? Three sides, one two three. तो थ्री साइड्स से कौन बन गया? ट्रायंगल। एंड ट्रायंगल को क्या कहते हैं? त्रिकोण भी कहते हैं। तो ये देखो, ये कौन से वाले गॉड हैं? ये तो शंकर जी हैं ना, या फिर शिव जी भी कहते हैं। तो ये देखो, इनके पास इस टाइप से त्रिशूल होता है जिससे वो दुष्टों को मारते हैं, उनको दंडित करते हैं। तो ये तो है त्रिशूल। त्रिशूल किसके पास होता है? शंकर जी के पास में, ठीक है। और देखें, अरे वाह, ये कौन है? ये तो दुर्गा जी हैं। जब नवरात्रि आती है तो इस टाइप से दुर्गा जी की मूर्ति रखते हैं ना। तो ये देखो, इनके पास भी त्रिशूल होता है। ये है, ये क्या है? त्रा से त्रिशूल, त्रा से त्रिशूल। तो त्रा से त्रिशूल, त्र से त्रिकोण। और व्यंजन त्रा को कैसे लिखते हैं? तो ये तो बहुत ही आसान है। आपको पहले स्टैंडिंग लाइन बनानी है, फिर ऐसे ये टू स्लैंटिंग लाइंस लगा दी और ये स्लीपिंग लाइन कैसे बनाना है? ये स्टैंडिंग लाइन, फिर ये वन स्लैंटिंग लाइन और ये सेकंड स्लैंटिंग लाइन और ये sleeping line. Standing line, one slanting line, second slanting line और ये स्लीपिंग लाइन। ये तो बहुत ही आसान है। ये कौन है? ये तो है व्यंजन त्रा। त्रा से त्रिशूल, त्रा से त्रिकोण। तो पहले स्टैंडिंग लाइन बनानी है, फिर वन स्लैंटिंग लाइन और ये सेकंड स्लैंटिंग लाइन और ये sleeping line. Standing line, one slanting line, second slanting line और ये sleeping line. Standing line, one slanting line, second slanting line और ये स्लीपिंग लाइन। तो ये कौन सा व्यंजन बन गया? ये तो बन गया व्यंजन त्रा। तो त्रा से त्रिशूल, त्रा से त्रा से त्रिकोण। इसी तरह से आपको भी इसकी पहचान करनी है और नोटबुक में राइट करना है। ठीक है, bye, have a good day.